हवाओ राजनी गाओ मेरा महदूप आया है वैसे तो रफी साहब जितने भी सौंग गाएं जेतनर जी के लिए लोगों को बहुत पसंद आया लेकिन कुछ सौंग ऐसे हैं जो अमर हो गएं तो चलिए दोस्तो आज के वीडियो में हम आपको यही दिखाएंगे सबसे पहले 1967 में आई फिल्म फर्ज इसके तीनों गाने सूपर डूपर हिट हो गएं पहले गानी के बोल है मस्त बहारो का मैं आशिक अगले गानी के बोल है बार बार दिन ये आएं फिर सुमन कल्यानपूर के साथ एक सौंग आएं हैं जिनके बोल है तुमसे ओ हसीना फिर 1968 में आई फिल्म आउलाद इसके दो गाने सूपर डूपर हिट हुएं पहले गानी के बोल है अब के बहार फिर लता जी के साथ एक डूएट की उसके बोल है अर्मा था हमको जिनका फिर 1968 में फिल्म मेरे हजूर इसके एक गाने सूपर हिट हुएं गाने के बोल है रुख से जरा फिर 1969 में फिल्म दो भाएं इसके एक गाने सूपर डूपर हिट हुएं गाने के बोल है गीत नहीं बन सकते और रफी साहब के बोल यहां से है फिर 1969 में फिल्म जीने की राह इसके बहुत सारे गाने सूपर हिट हुएं पहले गाने के बोल है आने से उसके आये बहार अगले गाने के बोल है एक बंजारा गाए जीवन के गी सुनाए फिर आशा जी उशा जी और हिमलता जी के साथ एक सौंगाएं गाने के बोल है 1969 में फिल्म जीगडी दोस्त इसके एक गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है फूल है बहारो का रफी साब के बोल ये है फिर 1969 में फिल्म वारिस इसके एक गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है लहरा के आये है और ये है रफी साब के बोल फिर 1970 में फिल्म मा और ममता इसके एक गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है तेरे रूपने फिर 1970 में आई फिल्म हम जोली इसके दो गाने सुपर हिट हुएं पहले गाने के बोल है धल गया दिन और ये है रफी सहाब के बोल फिर 1970 में आई फिल्म जवाब इसके दो गाने सुपर डूपर हिट हुएं पहले गानी के बोल है चली कहां और ये है रफी सहाब के बोल अगले गानी के बोल है किस कारण जोगन फिर 1970 में आई फिल्म नया रास्ता इसके एक गाने सुपर हिट हुए गाने के बोल है इश्वर अल्ला तेरे नाम फिर 1971 में आई फिल्म कारण इसके सभी गाने सुपर डूपर हिट हो गए पहले गानी के बोल है गोरिया कहां तेरा देश रे फिर लता जी के साथ हिक डूएट है गाने के बोल है चड़ती जवानी मेरी और ये है रफी साहब के बोल पहले गाने भी लता जी के साथ है गाने के बोल है कितना प्यारा वादा फिर 1971 में आई फिल्म यार मेरा इसके दो गाने सुपर डूपर हिट हुएं पहले गाने के बोल है है कुछ ऐसी अदासे सुमन कल्यानपुर के साथ हिक डूएट है गाने के बोल है दिल की किताब और ये है रफी सहाब के बोल फिर 1972 में आई फिल्म रूप तेरा मस्ताना इसके दो गाने सुपर हिट हुएं एहले गाने के बोल है बड़े बेवफा है ये फिर 1975 में आई फिल्म आखिडी दाओ इसके एक गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है ऐसे ना हो के फिर 1977 में आई फिल्म प्रियतमा इसके एक गाने सुपर हिट हुएं फिर 1978 में आई फिल्म दिल और दिवार इसके एक गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है लोगो ये किसकी अर्थी चली फिर 1978 में आई फिल्म बदलते रिष्टे इसके एक गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है ना जाने कैसे पल में और ये है रफी सहाब के बोल फिर 1979 में फिल्म जानी दुश्मन इसके ये गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है तेरे हाथों में पहना के फिर 1979 में आई फिल्म आतीश इसके दो गाने सुपर हिट हुएं पहले गाने के बोल है बाबू मने जरावे और ये है रफी सहाब के बोल फिर आश्चा जी और हमलता जी के साथ है डूएट है गाने के बोल है तेरे चाहने वाले और ये है रफी सहाब के बोल फिर 1980 में आई फिल्म वक्त की दिवार इसके ये गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है ए यार तेरी यारी और ये है रफी सहाब के बोल फिर 1980 में आई फिल्म जल महल इसके गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है ततया ने डंक मारा और ये है रफी सहाब के बोल फिर 1980 में फिल्म जोती बने ज्वाला इसके ये गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है दिल धड़क रहा है ये है रफी सहाब के बोल फिर 1980 में फिल्म आश्चा इसके दो गाने सुपर हिट हुएं पहले गाने के बोल है तूने मुझे बुलाया फिर लता जी के साथ एक डुएट है गाने के बोल है तुमको सलाम है ये है रफी सहाब के बोल फिर 1981 में आई फिल्म शाका इसके एक गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है मुझबत बड़ी बेवफा फिर 1981 में फिल्म शारदा इसके एक गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है काहे बिंदिया लगाई और ये है रफी सहाब के बोल फिर 1987 में आई फिल्म मददगार इसके एक गाने सुपर हिट हुएं गाने के बोल है क्या हुआ याद नहीं तो दोस्तो ये था आज का वीडियो आई होप आपको पसंद आया होगा वीडियो पसंद आये तो लाइक करना मत भुलेगा और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना मत भुलेगा और दोस्तो कमेंट्स जरूर करिएगा कि अगला आप वीडियो किस सिंगर का किस एक्टर के साथ देखना चाहते हैं तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में